बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं आप लोगों को बकरे की गोश्त की गोट की Lados की recipe दिखा रही हूँ। ये मेरी दादी की recipe है, बहुत ही टेस्टी है, बहुत मज़े की है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये मेरी ग्रैंड मदर बनाती थी, हमें भी सिखाई थी। ये है मैंने बकरे की गोश्त से बनाई। सबसे पहले मैंने वन कप oil ली थी। Oil गर्म होने पर मैंने थ्री पाउंड बकरे की गोश्त डाल दी थी। डाल के इसको अच्छी तरह से मैं सौटे करेंगे। देखें गोश्त बिल्कुल आपकी वाइट हो जाए इस तरह से। इस पर आप डालेंगे वन टेबल स्पून salt हम डालेंगे, one tablespoon garlic paste, one tablespoon ginger paste. Fresh हो बहुत अच्छी होती है, मैं तो फ्रेश ये सब डाल रही हूँ। अब इसको अच्छी तरह से आप सौटे करें। देखें इसके कलर बिल्कुल चेंज होकर भुना गए। अब इसमें one tablespoon chili powder, one tablespoon धनिया पाउडर, वन टीस्पून गरम मसाला, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर डालकर भुनाई करके इसमें पानी आप डाल के इसको स्टीम पे रख दें, तकरीबन 20 मिनट्स के लिए रख दें। और टोमेटो मैंने 12 टोमेटो को बॉईल की थी। अब इसको अच्छी तरह से छन्नी में छान के इसका जूस निकाल ली। और मैं छोटी छोटी सी ऑनियन, इसमें हमें ज़रूरत पड़ेगी 15 ऑनियन, गार्लिक पील की हुई 10 टू 12 और ग्रीन चिली हेलोपिनो ये 5 पीस डाली। डालकर अच्छी तरह से इसको बुनाई करें। और मैंने क्वार्टर कप कैशूनट और क्वार्टर कप आलमंड पील की हुई डाली। और इसमें देखिए ये जूस निकाली हुई डाली। इसको आप बॉईल करके चॉपर में नहीं पीसना है, इसको सिर्फ आप जूस निकालें, निकाल कर इसमें डालें, उसकी जायका डिफरेंट नहीं होती है टोटली। देखिए आप इसको अच्छी तरह से अब भुनाई करें, बहुत ही अच्छी तरह से भुनाई करें। इसकी तेल भी सब आने लगेगी, साइडों पे हल्की हल्की आने लगी। तो ये टोमेटो जूस के साथ बनती है। टोमेटो को आप चॉपराइज नहीं कीजिएगा, उसके जायका ख़राब हो जाएंगे। और मैंने three fourth cup fry onion डाली और मैंने half cup three fourth cup के करीब मैंने योगर्ट भी डाली। डाल के अच्छी तरह से ये चीज़ों को भी डाल के इसको स्टेप बाय स्टेप आप भुनाई करें। भुनाई करने के बाद आप इसमें देखिए मैं थोड़ी सी कलर डाल रही हूँ। इसमें क्वार्टर टीस्पून के करीब कलर डालने पे सालन का कलर बिल्कुल चेंज होके बहुत ही खूबसूरत हो जाती है। इसकी इसमें ये मेन्यू पे ये चीज़ डालनी ज़रूरी है, ये आप डालें। डालने के बाद अब इसमें हम डालेंगे ज़ैफ़रान। ज़ैफ़रान हम डालेंगे क्वार्टर टीस्पून। देखिए इसमें तेल आने लगी, कितनी प्यारी कलर हो गई। ये ज़ैफ़रान भी डाली। डाल के अच्छी तरह से आप इसको भुनाई करें। कर कर इसको आप तकरीबन इसको 20 मिनट्स के लिए आप दम पे रख दें, बिल्कुल हल्की आग पे, क्योंकि हम 20 मिनट्स गोश्त गलाई थी 75-80%। ये देखिए आपकी रेडी होगी, बहुत टेस्टी। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, दावतों में तो बहुत ही अच्छी लगेंगी। आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिए, लाइक करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।